साथियों, ये जनशक्ती की ही ताकत है, सबका प्रयास है कि भारत सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी से लड़ सका। हम हर मुश्किल समय में एक दूसरे के साथ एक परिवार की तरफ खड़े रहे, अपने महले या शहर में किसी की मदद करना हो, जिससे जो बनाओ उससे ज्यादा करने की कोशिश की, आज विश्व में वैक्सिनेशन के जो आंकडे हैं, उनकी तुलना भारत से करें, तो लगता है कि देश ने कितना अभूदपूर्व काम किया है, कितना बड़ा लक्षा हासिल किया है, वैक्सिन की 140 करोड डोच के पड़ाव को पार करना प्रतेएक भारतवासी की अपनी उपलब्दी है, ये प्रते एक भारतिय का व्यवस्था पर भरोसा दिखाता है, विज्ञान पर भरोसा दिखाता है, विज्ञानिकों पर भरोसा दिखाता है, और समाज के प्रती, अपने दाइत्वों को निभार है, हम भारतियों के इच्छा शक्ति का प्रमान भी है, लेकिन साथियों हमें ये भी ध्यान रखना है कि कोरोना का एक नया बेरियंट दस तक दे चुका है पिछले दो वर्षों का हमारा अनुव हो है कि इस 22 विक महामरी को परास करने के लिए एक नागरिक के तोर पर हमारा खुद का प्रयास बहुत महत्मपून है इस जो नया आमिकरोन बेरेंट आया है उसका अध्यान हमारे वेज्यानिक लगातार कर रहे हैं हर रोज नया डेटा उन्हें मिल रहा है उनके सुझाओं पर काम हो रहा है ऐसे में स्वयम की सजगता स्वयम का अनुशासन कोरोना के इस वेरियंट के खिलाप देश की बहुत बड़ी शक्ती है हमारी सामुहिक शक्ती ही कोरोना को परास्त करेगी इसी दाइक्त्वबोत के साथ हमें 2022 में प्रवेश करना है